ये हैं Viltrox brand का portable monitor जी हाँ वहीं Viltrox brand जिसके आपने अकसर lenses जरूर देखे होंगे और आज की वीडियो में guys मैं आपको इसी portable monitor के बारे में बताने वालों ये एक ऐसा monitor है जिसको आप अपने camera के ओपर attach करके easily जो भी आप shoot करें वो सारे content को देख सकते हैं और complete जो ये monitor है ये touchscreen operated है यानि कि आप button और touchscreen दोनों की मदद से इस monitor को जो है use कर सकते हैं तो आए शुरू करते हैं आज की वीडियो देखते हैं overall जो Viltrox का ये monitor है DC 550 pro ये किस तरह से perform करता है और शुरुआत करते हैं सबसे पहले quick unboxing से तो Viltrox का ये monitor आता है white color की packaging में और जैसे हम box को open करते हैं हमें बहुत ही अच्छी packaging देखने को मिलती है basically एक carrying case देखने को मिलता है जिसके अंदर complete हमें सारा content देखने को मिलता है और quality भी बहुत अच्छी है और जैसे हम इसको open करते हैं तो open करते ही सबसे पहले हमें देखन को मिलता है user manual उसके बाद मिलता है mount करने के लिए एक adapter ताकि आप camera के उपर या कहीं भी mount कर सके फिर मिलती है data cable USB to type C और फिर मिलती है HDMI cable camera के लिए और फिर आती है monitor की main unit तो इस तरह से guys हम जाए overall monitor देखने को मिलता है इसको हम detail में देखेंगे बाद में but guys in the box हमें ये सभी content देखने को मिलता है अब unboxing के बाद बात आती है इसके design और overall user interface की control की इसको थोड़ा detail में जानते है कि अगर हम इस monitor को practically use करते हैं तो हम किस तरह से इसको overall use कर पाते हैं touchscreen operation या फिर बाकी सारी चीज़ें किस तरह से perform करते हैं और कैसे हम इसको अपने camera के साथ control कर पाते हैं आई ये इस सारी बातों को detail में जानते हैं तो विल्ट्रोक्स का ये monitor है completely touchscreen और उपर हमें SD card का slot देखने को मिलता है जहां पे हम SD card को डालके सारे LUTs को जो है install कर सकते हैं तो इस मामले में बहुत ही बढ़िया ये आपके काम आ सकता है अगर आप cinematographer है तो आप जो है इस तरह सी memory card में अपने LUTs को load करके वापिस इसमें insert करके सारे install कर सकते हैं और apply करके देख सकते हैं और ठीक इसी के side में हमें तीन button देखने को मिलते हैं F1, F2, F3 जिसमें आप custom जो है कोई भी function set कर सकते हैं और मिलता है back का button और same operation जो है आप touch से भी सारे control कर सकते हैं आपकी मरजिया पावर देने का option मिलता है या फिर आप DC से भी power दे सकते हैं और हमें मिलता है tripod का screw mount ताकि आप इसको mount भी कर सके tripod पे और नीचे की तरफ हमें HDMI in HDMI out और हमें audio monitoring का jack देखने को मिलता है tripod mount के साथ में पीछे की तरफ हमें बैटरी का compartment देखने को मिलता है battery साथ में नहीं आती हमे अलग से लगानी होते हैं तो मैं यह उस करूं डिजिरेक की बैटरी तो इस तरह से आप यहां पर बैटरी लगा सकते हैं और इस monitor की design में मिरको सबसे अच्छे बात यह लगी कि बहुती practical चीजों का ध्यान रखा गया है let's say अगर आप outdoor location में harsh sunlight में shoot करते तो आपको इस तरह आप इसको फोल्ड भी कर सकते हैं अब बात आते हैं इसको detach करने की तो बहुत ही असान है आप simply तीनों तरफ से इसको इस तरह से detach करके remove कर सकते हैं चलेगा ही जब करते हैं इसको अपने camera के साथ connect और मैं आपको detail में दिखाता हूं कि इसके user interface में हमें क्या-क्या features देखने क को मिलते हैं और कैसे आप इसको completely use कर सकते हैं इस monitor में जब हम F1 बटन को press करते हैं तो हमें जो है focus picking जो है देखने को मिलते हैं इसको हम change भी कर सकते हैं तो आपको focus picking on करने आफ करने आपर depend करता है फिर है center mark का बटन जो है F2 जिसमें आप center marking कर सकते हैं और फिर आता है F3 से enable कर सकते हैं फिर histogram आता है histogram में जो है आप देख सकते हैं किस तरह की color values और यह exposure कैसा है RGB histogram यह वह आप ले सकते हैं उसके बाद आता है vector अगर आप vector को enable करना चाहते हैं तो यह जो है न सारी चीज़ें अगर आप एक cinematographer है आपको knowledge है color grading की या फिर colors की तो आप जादा इस ची कर सकते हैं उसके बाद आती है next setting जिसमें हमें जो है focus picking की additional setting देखने को मिलते अगर आप और भी precisely करना चाहते है intensity change करना चाहते है या फिर अगर आप zebra को जो है change करना चाहते है किस तरह से आपको दिखे तो इस तरह कि आपको अलग-अलग type of focus की settings से हमें देखने को मिलते है जिससे आप precisely यह पता लगा सकते कि किस तरह की color tone और किस तरह का focus हमें देखने को मिलेगा उसके बाद आती है कुछ additional settings जैसे कि अगर आप flip करना चाहते है horizontally या फिर vertically and next panel है marking का यानि कि अगर आप marker को जो है thick करना चाहते है white या फिर black या फिर उसके colors को change करना चाहते है तो आ आप marker को enable करके center marker को इस तरह से उसकी settings को change कर सकते है colors को change कर सकते है और अगर आप composition के लिए gridlines को enable करना चाहते हैं जैसे आप rule of third जो है apply करना चाहते है composition में तो उसका भी आपको solution इसमें मिलता है इसके लावा अगर अलग-अलग aspect ratio में shoot करना चाहते हैं जैसे कि 16 is to 9 या फिर horizontal, vertical, instagram के लिए वो सभी जो है आपको ratio इसमें देखने को मिलती है जैसे कि 4 is to 3, 14 is to 9, 16 is to 10, 16 is to 9 ये आपको सारे इसमें ratio देखने को मिलती है in fact आप full ratio भी shoot कर सकते हैं देख सकते हैं तो ये जो आपको सारी settings इसमें देखने को मिलते हैं जो बहुत help करते हैं एक cinematographer को and guys अगर आप zoom करना चाहते है तो आपको zoom करने का solution भी मिलता है जैसे 1.4x, 2x, 4x, 8x इस तरह के बहुत सारे zoom है और उसके बाद चलते हैं next setting में जिसमें हम brightness, contrast, saturation, hue, sharpness, backlight, color temperature इस सारे settings को explore कर सकते हैं अपने coding जो है adjust कर सकते हैं इसके लावा अगर आप additionally जो है इस monitor की settings को explore क परना चाहते हैं तो वो भी हमें बहुत रैगी देखने को मिलते हैं जैसे की fan speed, volume, menu, reset, function की इस सारी setting आप कर सकते हैं तो यह सारा जो है complete user interface इस monitor का हमें देखने को मिलता है इसके अलावा इस Viltrox monitor में मेरे को सबसे खास बात यह लगी कि हम इसको 3 तरह से power दे सकते हैं सबस की जो overall quality काफी अच्छी है चाहे build quality की बात हो या फिर touchscreen की quality हो touchscreen जो है काफी अच्छी responsive मेरे को लगी as such को भी मेरे को lag देखने को नहीं मिला और overall जो nits है वो भी काफी अच्छी है मतलब bright display अगर आप outdoor location में भी इस display को use करते हैं तो आपको कोई भी as such problem देखने को नहीं और being a professional content creator सबसे ज़्यादा चीज portable monitor को use करते हैं जो हमारे काम आती है वो होता है audio monitoring और brightness और इन दोनों चीज़ों guys मैं shortcut दे रखा जो मेरे को बहुत पसंद आया let's say guys अगर मेरे को audio monitoring की volume बढ़ाने तो मैं simply swipe up करके screen जो है जल्दी से बढ़ा सकते और similarly अगर मैं brightness बढ़ाना कर सकता हूँ इसके अलावा इस monitor की practical usage की बात करें तो इसमें एक चीज़ का बहुत ध्यान रखा गया है कि अगर आप harsh sunlight में outdoor location पे shoot करते हैं और इसका heat होने के chances जादा होते हैं तो इसके अंदर fan control का आपको option देखने को मिलता है आप fan को medium, low, high, 3 option पे control कर सकते हैं यानि कि अ अब यह सारी specification और सारी testing के बाद सवाल यह आता है कि इस monitor का price क्या है तो guys price मैंने यहाँ पर mention कर दिया आप यहाँ से price देख सकते हैं इस price में जो हमें monitor देखने को मिलता है अगर आप एक ऐसा monitor चाहते हैं जो touch screen से चलता हो और उसके अंदर button controls भी हो और उसके अंदर 3 power option हो औ पाकी तरह के option हो तो आप guys इस monitor को consider कर सकते हैं and guys video अच्छी लगी तो video को like and channel को subscribe जरूर करें stay tuned until next video